Good morning student MDS university Ajmer के BA part third political science के पेपर फ़र्स्ट के मेरे युवा साथियों, दरअसल आपसे बात करते हुए ज़्यादा अच्छा इसलिए लगता है कि आप नागरिक बनने वाले हैं। यूँ तो भारत की नागरिकता आपको आपके जन्म के साथ ही मिल गई है, लेकिन नागरिक होने का आशय केवल किसी देश में जन्म ले लेना ही नहीं होता, बल्कि इसके साथ साथ उसकी व्यवस्थाओं को, उसके कानूनों को, उसके नियमों को, समाज की परंपराओं को, उन परंपराओं को जो आपको पालन करनी है, उनको जिनके टूटने की आपसे उम्मीद है, इन सब का समुच्चय आपको नागरिक बनाता है। और उस राह में आप अग्रसर हैं, इसलिए आपसे मिलकर बात करने में ज़्यादा सुकून मिलता है, क्योंकि आपकी सोच अब बन रही है। व्यवस्था के प्रति, प्रशासन के प्रति, राजनीति के प्रक्रिया प्रक्रिया के प्रति आप एक निश्चित सोच को अपने साथ लेकर आगे बढ़ेंगे और जो चीज़ें आपको नागवार गुजरती हैं, यदि उनके आधार सही हैं तो उनको बदलने में आप पीछे नहीं हटेंगे। मैं ऐसा विश्वास मान कर चलता हूँ। तो एक नया चैप्टर आज हम शुरू करने जा रहे हैं, Antonio Gramsci या ग्रामशी इटली के विचारक हैं और ये उच्चारण और नाम जो है इटालियन है। उनके बारे में आज बात करेंगे। आपके सिलेबस पर उनका राज्य का सिद्धांत है। देखिए, उससे पहले हमने मार्क्स को पढ़ा है। ग्रामशी की गिनती नव मार्क्सवादियों में होती है। बीसवीं शताब्दी के मार्क्सवादी विचारक हैं और जिन्होंने मार्क्सवाद की व्याख्याओं में बदलाव के प्रयास किए, इसलिए महत्वपूर्ण है। वरना चाहे आप स्टालिन को पढ़ें या लेनिन को या माओ से तुंग को, ये वो लोग हैं जिन्होंने मार्क्सवाद को एक स्टील की बॉल की तरह माना है। ये कमेंट दरअसल व्लादिमीर लेनिन का है, जिन्होंने मार्क्सवाद की संज्ञा स्टील की बॉल या गेंद से दी है और कहा है कि यदि इसमें कुछ भी बदलाव की कोशिश की जाती है तो गेंद का आकार बिगड़ जाएगा और वो किसी काम की नहीं बचेगी। इस उपमा के उदाहरण से उन्होंने ये स्पष्ट करने का प्रयास किया है कि मार्क्सवाद में किसी भी प्रकार का बदलाव संभव नहीं है। इसको हम POLITICAL SCIENCE की भाषा में सेमेटिक आइडियोलॉजी कहते हैं, यानी जो दर्ज है वो अंतिम सत्य है, उसमें बदलाव उससे फिरना हो जाएगा।
और यदि आप ऐसा करते हैं तो आप एक पवित्र पुस्तक में छेड़छाड़ के दोषी माने जाएँगे। ग्रामशी थोड़े अलग हैं। ऐसा इसलिए साथियों कि इटली में औद्योगिक क्रांति हो चुकी है। आप देखिए, मार्क्स ने का जो वो ये नारा है कि दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ, इस संघर्ष में तुम केवल अपनी जंजीरें खोओगे, ये मार्क्स का बड़ा लोकप्रिय एक कथन है। अक्सर ये प्रतियोगी परीक्षाओं में, सामान्य ज्ञान में पूछा जाता है। लेकिन इस बात पर आप ध्यान रखिएगा, हर एक देश के जो औद्योगिक संबंध हैं, जिनको मार्क्स ने एक दृष्टि से देखा है, वो एक दृष्टि के दरअसल है नहीं, उनमें अंतर है। ग्रामशी अठारह सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ सैंतीस, यानी केवल छप्पन वर्ष जिए हैं, और बल्कि छियालीस साल, माफ करें, छियालीस साल, नौ सात सोलह, छियालीस साल। इटली के विचारक हैं। इटली की जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसके नेता हैं। और इसी दौरान होता यह है कि ये व्यक्ति जो मार्क्सवाद में कुछ मौलिक बदलाव की बात कर रहा है और एक विचार दे रहा है उस सिलसिले में, इसी दौरान इटली में सत्ता बदल जाती है और फासिस्ट बेनिटो मुसोलिनी सत्ता में आ जाते हैं। मुसोलिनी का जो फासीवाद है, उनकी राय मार्क्सवाद के बारे में बहुत अच्छी नहीं है और चुन चुनकर मार्क्सवादियों को पकड़ा जाता है, दंडित किया जाता है, इल्जाम लगते हैं और उन्हें दंड दिए जाते हैं। इसी अवधि में ग्रामशी गिरफ्तार किए गए हैं, जेल में डाल दिए गए हैं और जेल में ही उनकी मृत्यु हो गई है एक कैदी के रूप में। अब इस जो उनकी जेल की समय अवधि है, इस समय उन्होंने जो लिखा है वो उनकी मृत्यु के बाद उन्नीस सौ उनतीस से 1935 की अवधि में जो उन्होंने लिखा कि जेल में बंद रहे, ये 1971 में 1971 में प्रिजन नोटबुक, ये जो मैं नाम आपके सामने ले रहा हूं उनको आप ध्यान से नोट कीजिएगा, व्याख्यान को बाद में भी सुन सकते हैं यूट्यूब पर, आप सुनिएगा और इनको नोट कर लीजिएगा। कई बार आपके छोटे सवाल इस पर बनते हैं। जैसे ग्रामशी की जो पुस्तक का नाम आप लिखेंगे इसके अंदर प्रिजन नोटबुक 1971 में ये प्रकाशित हुई और इसमें Antonio Gramsci के कुछ आलेख हैं जो उन्होंने अपनी जेल अवधि के दौरान लिखे थे। एक किताब इनकी और है जिक्र उसका आता है, वो है मॉडर्न प्रिंस।
मैकेवेली आप लोग पढ़ चुके हैं, मेरे साथियों ने आपको पढ़ाया है, उनकी किताब है द प्रिंस, और ग्रामशी की जो किताब है इसका नाम है द मॉडर्न प्रिंस, कि आधुनिक समय के जो राजकुमार हैं या शासन प्रणाली है उस पर उन्होंने अपनी व्याख्या दी है। अब आगे बढ़ें, 1917 की जो रूस की बोल्शेविक क्रांति है, आप ये माने कि मार्क्सवाद के विचारों को एक व्यवहार में लाने का पहला मौका लेनिन को मिला। उन्होंने रूस में एक सफल क्रांति की और सत्ता अपने हाथ में ली। ज़ारशाही का अंत होता है और लेनिन के नेतृत्व में सत्ता आती है, जिसको उन्होंने सर्वहारा वर्ग की तानाशाही का नाम दिया है, और कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर के रूप में वो रूस के शासक बनते हैं और नया नाम आता है सोवियत संघ, यूएसएसआर जिसको आप बोलते हैं या पढ़ेंगे किताबों के अंदर, अब तो नहीं रहा, लेकिन पहले यही नाम हुआ करता था नब्बे से पहले। यहां पर ग्रामशी एक बात कहते हैं, उन्होंने कहा था कि ये जो बोल्शेविक क्रांति है ये सफलता से हुई, बधाई की पात्र है, लेकिन यूरोप के प्रत्येक देश में ये सफल हो जाए इस पैटर्न के आधार पर, इस शैली या इस तरीके से, ये मुश्किल है। उन्होंने उसकी वजह दी। उन्होंने कहा कि पश्चिम का जो उन्नत पूंजीवाद है, उन्होंने रूस के पूंजीवाद की तुलना पश्चिम के पूंजीवाद से की और ये कहा कि सोवियत रूस का जो पूंजीवाद उस समय था जब लेनिन एक सफल क्रांति कर पाए बोल्शेविक, उस पूंजीवादी व्यवस्था में और पश्चिम की पूंजीवादी व्यवस्था में फर्क है। पश्चिम का जो पूंजीवाद है वो एडवांस कैपिटलिज्म है, इसमें कई बदलाव आ गए हैं समाज में भी और संस्कृति में भी, और इसकी जो सबसे प्रभावशाली चीज है वो ये है कि पश्चिम का जो समाज है वो इस पूंजीवाद को स्वीकार कर रहा है और काफी मात्रा में कर चुका है। तो पहली शर्त यह है, यदि आपको इन मजदूरों को क्रांति के लिए तैयार करना है तो वो ये है कि इनकी ये जो बुर्जुआ सोच है जो कि पूंजीवाद का समर्थन करती जा रही है, आपको पहले इस माइंडसेट को बदलने के लिए एक नई क्रांति करनी होगी। ये विचार बड़ा मौलिक है, क्योंकि मार्क्सवादी व्याख्याओं में विचारों की उदारता के लिए बहुत ज्यादा स्पेस नहीं है, स्थान नहीं है। और जब ग्रामशी ने यह व्यू दिया तो उन्होंने इसके पीछे जो तर्क दिया वो ये था कि मार्क्स का जो क्लासिकल मार्क्सिज्म है उसमें खास तौर से जो बुर्जुआ राज्य है और डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म है, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है, जो हम लोग पढ़ चुके हैं मार्क्सवाद के दौरान कि भाई उत्पादन की शक्ति व्यवस्थाओं में बदलाव के कारण ही क्रांतियाँ होती हैं, बदलाव आते हैं और युग बदल जाते हैं। इतिहास की उनकी आर्थिक व्याख्या है, एक युग के बाद दूसरा युग जब आता है तो उसकी पृष्ठभूमि में आर्थिक संबंधों के बदले समीकरण जिम्मेदार होते हैं। लेकिन यहाँ पर ग्रामशी एक बात कहते हैं कि ये जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है, यहाँ पर लड़ाई के तो जारी रहेगी, लड़ाई के तरीके बदलेंगे। संघर्ष कई रूप में होता है, कई माध्यम में होता है। जैसे आप देखिए, कोई भी खेल, जो भी खेल आप खेलते हो, देखते हो, पसंद करते हो, आप पाएँगे खेल युद्ध का ही तो रूप है, लेकिन इस खेल में बॉक्सिंग भी है, इस खेल में कुश्ती भी है, इस खेल में फुटबॉल भी है, ये कैरम बोर्ड भी है, ये शतरंज भी है। मन, शरीर, रणनीतियां, दिमाग, खेलों के तरीके बदलती हैं और ग्रामशी इसी बात को अपने विचारों में आगे बढ़ाते हैं। धन्यवाद।